दूल्हा ओ या दूल्हन हिंदू परंपरा के नुसार शादी में दौनों को महिंदी लगाई जाती है दरसल महिंदी 16 शिंगारों में से एक है यह न केवल सौन धर्य बढ़ाती है बलकि इसके लगाने के पीछे तर्थ यह है कि महिंदी की तासीर थंडी होती है और हातों में महिंदी लगाई जाने का उद्देश अपने धहर्य और शांती को बनाए रखने का प्रतीक माना जाता है आज महिंदी का प्रयोग न केवल हातों में होता है बलकि पैरों में भी शौक से लोग महिंदी को लगाते हैं लेकिन हमारे यहां महंदी लगाने के बाद एक परंपरा का पालन आवश्यक रूप से किया जाता है वह यह है कि महंदी लगाने के बाद दूलह या दूलहन को बाहर नहीं निकलने दिया जाता इसे सर्वाला या सर्वाली की रस्म कहा जाता है इसके लावा महिंदी लग जाने के बाद से ही तुरंत वर और वधू दोनों के ही साथ उनके निकटतम मित्र और सखी या फिर कोई समान आयू का निकटतम रिष्टेदार नियंतर साथ बना रहने का उलेख शास्त्रों में किया गया है आपको बता दें ऐसा पहले भी किया जाता था कि सर्वाला सर्वाली रिष्टेदार या मित्र जो साथ रहता है और आज भी यह जारी प्रथा है इसके पीछे भी कोई रूनी या दखिया नूसी धारणा नहीं है बलकि ऐसा इसलिए किया जाता है कि यदि कोई नकारातमक शक् आज की रिपार्ट